Hello students, I am Gurvinder Kaur, faculty at Abhimanyu IAS. A very warm welcome all of you in this session. और स्टूडेंट आज हम यहाँ पे पीसीएस एग्जामिनेशन के लिए एक बहुत ही अच्छा टॉपिक डिस्कस करेंगे, ठीक है। डिस्कशन करेंगे प्रीलिम्स के ऊपर। प्रीलिम्स का बहुत बड़ा हवा बना हुआ है स्टूडेंट्स के अंदर, क्योंकि प्रीलिम्स के, प्रीलिम्स में स्टूडेंट्स के बहुत कम स्कोर आ रहे हैं। अभी पीसीएस का एग्ज़ाम जो है वो लास्ट थ्री ईयर से हुआ नहीं है, बट जब भी होगा डिस्कशन तब भी बहुत थी और अब भी बहुत होंगी। क्यों? प्रीलिम्स को लेकर, प्रीलिम्स की टफनेस को लेकर। टफ बहुत है प्रीलिम्स, ये मतलब इसमें कोई दो राय है नहीं स्टूडेंट्स, ठीक है। अगर मैं प्रीलिम्स और मेंस दोनों में से अगर आप मेरे को पर्सनली पूछो कि हाँ जी मैम कौन सा ज़्यादा डिफिकल्ट है, तो देन आई से कि प्रीलिम्स जो है वो डिफ़िकल्ट ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे स्टूडेंट एक तो कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, ठीक है। सेकेंड थिंग जो यहाँ पे मेन है वो ये है कि यहाँ पे ऑलरेडी क्या होता है, जो सेलेक्टेड स्टूडेंट्स होते हैं वो भी पेपर में बैठते हैं जिनके पास काफ़ी अच्छा खासा एक्सपीरियंस होता है, ठीक है। तो कंपटीशन इसलिए भी ज़्यादा बढ़ जाता है। सेकंड पेपर जो है वो बहुत ही डायनामिक आता जा रहा है आजकल। जितने भी पेपर है, अभी रिसेंटली हमारा एच सी एस में, एच सी एस का प्रीलिम्स हुआ था तो सब बच्चों के होश उड़ गए थे उस पेपर में, ठीक है, क्योंकि पेपर जो है वो बिल्कुल जैसे यूपीएससी कंडक्ट करती है उसकी तरफ वो अलाइन करने की ट्राई कर रहा है। हालांकि अभी भी वो यूपीएससी लेवल का तो नहीं बना है, हाँ है तो वो स्टेट पीसीएससी, बट जो according to the demand of paper है ना, जैसे ही वो डिमांड रखता है उस हिसाब से आप अपनी प्रिपरेशन नहीं कर पाते, ठीक है। तो आज इसी पे बात करेंगे स्टूडेंट्स की आप प्रीलिम्स के अंदर मैक्सिमम स्कोर कैसे कर सकते हैं, ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिनको आपको करना चाहिए, डू एंड डू नॉट वाली बात है कि क्या करो और क्या नहीं करो पेपर के अंदर, इस पे हम बात करेंगे, ठीक है जी। तो स्टार्ट करते हैं student, but before that see here student, notification आपकी कभी भी आउट हो सकती है for the punjab civil services। इस साल आपकी नोटिफिकेशन आ जाएगी, ठीक है, इसमें कोई भी दो राय है नहीं अब, ठीक है। सो आप जो है वो अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखिए स्टूडेंट्स, और अपना खास करके अपना जो प्रीलिम्स है उस पर आप अपना फोकस मत हटाइए। बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, प्रीलिम्स आता है, ठीक है, प्रीलिम्स की तैयारी उनको लगता है कि हमारी प्रीलिम्स की तैयारी तो हो रखी है, वो प्रैक्टिस करना बंद कर देते, बट ऐसा आपको नहीं करना है स्टूडेंट्स। प्रीलिम्स की तैयारी अगर आप मेंस भी कर रहे हो तो भी आप साथ साथ में थोड़ी थोड़ी आप कर सकते हैं, ठीक है जी, ओके। तो स्टूडेंट समझते हैं यहाँ पे कि how to score maximum in your prelims examination, कि आप प्रीलिम्स एग्जाम के अंदर मैक्सिमम स्कोर कैसे करोगे, ठीक है, इसी पे हम बात करते हैं स्टूडेंट। तो सबसे पहले स्टूडेंट डू।
and do not. ठीक है, इसी पे हम बात कर लेते हैं क्या करें और क्या ना करें। ठीक है, इस पे हम बात करते हैं। सबसे पहले प्रीलिम्स के अंदर अगर आपको मैक्सिमम स्कोर करना है तो स्टूडेंट कंप्लीट your syllabus. बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, सिलेबस भी कंप्लीट नहीं करते। कंप्लीट your syllabus thoroughly. सबसे पहले do, do की हम बात करेंगे। डूज में क्या आता है, क्या करना चाहिए आपको, उसमें हम बात करते हैं स्टूडेंट। तो डूज में जो आपको करना है that is complete your syllabus. Syllabus आपका कंप्लीट होना चाहिए। Second thing student, revision. Revision आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। Third thing student, practice. Practice करना बहुत ज़रूरी, ठीक है जी। प्रैक्टिस करना क्या है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपने सिलेबस पूरा कर लिया और उसकी रिवीजन नहीं की तो भी आप लूज करोगे, और अगर आपने रिवीजन कर ली और फिर प्रैक्टिस नहीं की किसकी, एमसीक्यूज की, तो भी आप लॉस में जाओगे ही जाओगे, लूज तो करोगे आप एग्जाम। ये तो हो गई बात स्टूडेंट सिलेबस की। इसको हम थोड़ा सा, थोड़ा सा अलग तरीके से समझते हैं स्टूडेंट। ऐसा नहीं है ये ज्ञान सभी दे देते, लेकिन फिर आप मेरी वीडियो पे आए हो, इसका क्या फ़ायदा है ना, कुछ तो फ़ायदा होना चाहिए कि नहीं। तो सी here student, ये तो सभी बता देंगे कि सिलेबस पूरा करना है, प्रैक्टिस करनी है, रिवीजन करनी है। इसके अलावा क्यों, अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हो तो कुछ तो ऐसा होना चाहिए ना मेरी वीडियो के अंदर जो आपके लिए रियलिटी में हेल्पफुल हो। सी here, syllabus का स्टूडेंट मैंने आपको बता दिया कि हाँ जी आपको सिलेबस कंप्लीट करना है, पहली चीज। दूसरा रिवीजन करनी है, तीसरा आपको प्रैक्टिस करनी है। अब स्टूडेंट हम बात करते हैं पेपर में जाके क्या नहीं करना है, पेपर में आपको बैठ के क्या करना है ये देखिए। सबसे पहले, सबसे पहले तो स्टूडेंट जो पहली बात है वो ये कि हर एक क्वेश्चन को, each and every question, each and every question, each and every question को आपको क्या करना है, यहाँ पे अटेम्प्ट करने की ट्राई करना है, ट्राई करना है। मैं ऐसा नहीं कह रही कि आप अटेम्प्ट कर ही दो, इसका मतलब कि सारे क्वेश्चंस को आपको अच्छे से पढ़ना है और अच्छे से उसको क्या करना है, अटेम्प्ट करने की ट्राई करना है, ठीक है, राइट। दूसरा, जो आपके आपकी strong points, strong areas, strong areas है, वहाँ से जो भी क्वेश्चन आ जाए उनको आप मस्ट मस्ट मतलब कि डेफिनेटली श्योर कीजिए कि आप वो क्वेश्चन तो पक्का आराम से अटेम्प्ट करें ही करें, उनमें से कोई क्वेश्चन छूटना नहीं चाहिए गलती से भी। वैसे तो आप छोड़ोगे नहीं, बट गलती होने के चांसेस हो सकते हैं ना, तो आप नहीं करो। क्या नहीं करना है इस पे अगर मैं बात करूं, क्या नहीं करना है पेपर में बैठकर, पहले पेपर की बात करते हैं। तो पेपर में बैठकर सबसे पहले तो स्टूडेंट आपको घबराना नहीं है, ये सबसे बड़ा दुश्मन है। आज मैं आपको एक सीक्रेट बता देती हूँ जो इस टाइम पे इतना ज़्यादा फ्लक्चुएशन आ रही है पेपर में। एक्चुअल में स्टूडेंट वो आपकी बहुत ज़्यादा नॉलेज चेक नहीं कर रहे, नॉलेज वो आपकी उतनी ही चेक कर रहे थे जितनी वो आप पहले कर रहे। वो पूछ पॉलिटी से ही क्वेश्चन रहे हैं, वो ज्योग्राफी से पूछ रहे, वो साइकोलॉजी से क्वेश्चन नहीं पूछ रहे, वो इंजीनियरिंग की बुक से क्वेश्चन नहीं पुट कर रहे, वो आपसे जीएस के ही पूछ रहे। बस तरीका चेंज कर दिया उन्होंने, पहले वो ऐसे खिला रहे थे, अब वो ऐसे खिला रहे हैं। अब तो समझ में आ गया होगा सिंपल वे में। तो बात ये है स्टूडेंट्स कि उन्होंने क्या किया है, पेपर को इस तरीके से वो सेट कर रहे हैं। होता क्या है ना स्टूडेंट, जैसे आप डेली बेसिस पे बुक पढ़ते हो, one by one by one, एक एक पेज करके पढ़ते हो, फिर एक टाइम I कि मैं आपको कहूँ कि आप बुक को अब उल्टी करके पढ़िए, आप थोड़ी दिक्कत तो आएगी ना आपको, कंटेंट तो वही है, दिक्कत आपको आएगी डेफिनेटली। सेम चीज़ स्टूडेंट पेपर डायनामिक होता जा रहा है, लेकिन उन्होंने अपना जो वे है उनका, जो उनका मेथड है, उसको उसने चेंज कर दिया। तो स्टूडेंट जब आपके सामने एक न्यू पैटर्न में पेपर रखा जाता है तो आप क्या कर जाते हो, आप घबरा जाते हो, यार यार ये क्या आ गया, ये मुझे नहीं आता। तो स्टूडेंट उस टाइम पे जो सबसे बड़ा खेल है, जो सबसे बड़ा खेल है एग्जाम में आज के टाइम पे, वो है काम। आपको बहुत ही काम और कूल रहना है, पेपर को देखकर घबराना नहीं है स्टूडेंट। जब आप कामनेस लूज कर देते हो, जब आप बहुत ज़्यादा एंजाइटी में आ जाते हो, तो ये सब चीज़ें जो है ना, ये सब चीज़ें, ये सब पानी में चले जाती हैं कि पेपर पूरा करना है, हर क्वेश्चन पढ़ना है, पता ही नहीं चलता, दिमाग स्टक हो जाता है, दिमाग आपका बंद हो जाता है, आप पेपर को अच्छे से अटेम्प्ट नहीं कर पाते। क्लियर आपको ये बात? तो काम रहना है, कूल रहना है स्टूडेंट्स, ये आपको करना है, कूल रहना है, पेपर को देखकर घबराना नहीं है students. Please, it's my humble request to you, please keep it in mind कि मेरी बातों को आप ध्यान में रखिए अपने एग्जाम के टाइम पे कि काम एंड कूल रहना है, बिल्कुल भी घबराना नहीं है। जो भी उसने क्वेश्चन पूछा है हर एक क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट कीजिए, ठीक है, मैक्सिमम क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की ट्राई कीजिए। और जो अवॉइड करना है वो क्या है, negative marking, avoid negative marking.
अगर किसी क्वेश्चन के बारे में आपको नहीं पता, फॉर एग्जाम्पल देखिए मैं सिंपल सा एक रूल बताती हूँ आपको, अगर तो आप फिफ्टी फिफ्टी पहुंच गए हैं किसी क्वेश्चन पे, फिर आप अटेम्प्ट कीजिए, डेफिनेटली उसको आपको जाना चाहिए उस क्वेश्चन पे। और अगर कहीं पे ऐसा है कि आपको चारों ऑप्शन ही नहीं पता, तीन ऑप्शन नहीं, एक ही ऑप्शन पता, तीन नहीं पता, उस क्वेश्चन में तुक्का लगाने का कोई सेंस बनता नहीं है, क्योंकि वहां पे होता क्या है, चांसेस होते हैं बहुत ज़्यादा, सेवेंटी फाइव परसेंट चांस है कि वो क्वेश्चन गलत होगा। दूसरी चीज़ स्टूडेंट, आपने टाइम वेस्ट कर दिया उसके ऊपर, कम से कम आपने उस क्वेश्चन में तुक्का लगाया होगा ना, मान के चलिए आपने एक मिनट वहां पे गवाया ही गवाया, और उसका खामियाजा आप ला एट द एंड आप भुगतते ही भुगतते हो, या तो आपकी जो आपकी ओ एम आर शीट होती है या तो आप उसको फिल नहीं कर पाते, गोले नहीं फिल कर पाते, या आप क्या नहीं कर पाते, नंबर ऑफ क्वेश्चन आपके रह जाते हैं लास्ट जाते जाते, है ना, तो वो चीज़ें नहीं करनी। तो इन सब चीज़ों को आप अपने माइंड में रखोगे। क्या क्या, पहली चीज़ आप अपना सिलेबस कंप्लीट रखिए स्टूडेंट्स, जितना सिलेबस सारे जो सब पढ़ रहे हैं ना स्टूडेंट, उसको तो आप डेफिनेटली पढ़िए। दूसरी चीज़ रिवीजन ज़रूर करिए स्टूडेंट्स, रिवीजन आपकी डेफिनेटली होनी चाहिए। तीसरी चीज़ प्रैक्टिस बहुत अच्छे से कीजिए, मतलब कि टेस्ट सीरीज जो है उसको आपको लगानी ही चाहिए। यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट मेरे से बोलते हैं कि मैम हमने तो पीसीएस की ना सारा सिलेबस तैयार कर लिया, तो अगर आपने सारा सिलेबस रेडी भी कर लिया स्टूडेंट, तब भी स्टूडेंट आप टेस्ट सीरीज जो है वो उसको लगाना बंद मत कीजिए। अगर आपने लगा भी लिए तब भी आप दोबारा से ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि टेस्ट सीरीज ही एक ऐसा सोर्स है स्टूडेंट जो आपको कंसिस्टेंसी रखने में हेल्प करता है। अदरवाइज क्या है, आप ब्रेक ले लोगे, आज शादी आ गई, आज फ्रेंड का बर्थडे आ गया, आज ट्रिप पे जाना है, आज शॉपिंग पे जाना है, तो ऐसे करते करते पूरा साल निकल जाता है, आपको पता भी नहीं चलता। So that's why consistency, this is very important student कि आप कंसिस्टेंसी रखें आप। सेकेंड चीज क्या है आपका, आपका कॉन्फिडेंस है ना। पेपर में बैठकर जो कॉन्फिडेंस लेवल है उसको नहीं जाने देना। पेपर टफ आ गया देखकर घबराना नहीं, उसको क्या करना है, काम रहकर, काम कूल रहकर, ठीक है, उसको क्या करना है, अटेम्प्ट कर, ट्राई करो कि आप सारे क्वेश्चंस को क्या करो, ऑल क्वेश्चंस, ठीक है, सारे क्वेश्चंस को आप अटेम्प्ट करने की ट्राई करो। अटेम्प्ट करने का मतलब ये है, सारों में ऐसा नहीं कि आपने आंसर लगाया नहीं, इसका मतलब है कि हर क्वेश्चन पे आप नज़र डालो, उसको उसके बारे में थोड़ा सोचिए कि क्या ये मैं कर सकता हूँ। कई बार क्या होता है कि कॉमन सेंस से भी आप उस क्वेश्चन को सॉल्व कर ले जाते हो, जरूरी नहीं है कि वो पढ़ा होगा तभी आएगा वो। थर्ड थिंग जो मैंने आपको लास्ट इंपॉर्टेंट चीज़ बताई कि पेपर जो है वो डायनामिक है, no doubt about that, competition भी बहुत है, और अगर आपको उसको बीट करना है तो सिंपल एज सिंपल अपना हंड्रेड परसेंट दो, काम पेशेंस के साथ जाओ, ठीक है। वहाँ पे जाके एनजाइटी में, घबराहट में नहीं आना है, ठीक है। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए और टाइम का बहुत अच्छे से ध्यान रखिए पेपर के अंदर। प्रीलिम्स में दो घंटे का पेपर होता है, बट मान के चलिए स्टूडेंट आपके आपके पास सिर्फ वन थर्टी ही होते हैं, ऑलमोस्ट आपके पास डेढ़ घंटा ही होता है स्टूडेंट। बाकी आधा घंटा सेटल डाउन होने में, एक एक मिनट सिग्नेचर करने में, फोटो में, थोड़ा बहुत पेपर को देखते दुखते, O M R sheet fill करने में भी आपके टेन मिनट जाते हैं। तो आपके पास सिर्फ आपके पास कुल मिला के डेढ़ घंटा रहता है स्टूडेंट, उसी में आपको करना होता है स्टूडेंट। तो प्रैक्टिस भी आप इसी हिसाब से किया कीजिए। पूरे पूरे टू मतलब टू आवर में आप अपना पेपर अटेम्प्ट मत किया करो। जब आप घर पे एमसीक्यू की प्रैक्टिस करते हो तो स्टूडेंट ट्राई कीजिए कीजिए कि आप उसको वन पॉइंट फाइव आवर में उसको कंप्लीट कर दें, ठीक है। इससे ज़्यादा टाइम आप मत लीजिए। क्लियर है आपको ये बात? ठीक है जी, क्लियर है, ठीक है जी। तो समझ में आया कि मैक्सिमम स्कोर कैसे होगा आपका प्रीलिम्स में? बिल्कुल होगा, ठीक है। तीन चार चीज़ें हैं, टिप्स हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। पहले अपना सिलेबस पूरा होना चाहिए, रिवीजन करो उसकी, सो दैट कोई भी कॉन्सेप्ट आपका छूटे ना, डाउट में ना रहो आप। थर्ड थिंग, उसकी प्रैक्टिस जरूर कीजिए in the form of MCQ. Fourth thing, सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की ट्राई कीजिए। कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपका छूट गया, आपने उसको टच भी नहीं किया। हो सकता है वो एक ही सेकंड में वो सॉल्व होने वाला क्वेश्चन हो। थर्ड थिंग, आप अपना टाइम बहुत अच्छे से मैनेज कीजिए पेपर में बैठकर, घबराना बिल्कुल नहीं है। हमारी फोर्थ थिंग ये है कि घबराना बिल्कुल नहीं है स्टूडेंट्स पेपर में बैठकर। ऐसा नहीं है कि पेपर डायनामिक आ गया, टफ आ गया, सी ईयर अगर पेपर टफ है तो वो सबके लिए टफ है, आपके अकेले के लिए नहीं है, ठीक है। ये बात अपने माइंड में जहन से अच्छे अच्छे से बिठा के चलो, ठीक है। और पेपर की जो भी उसकी डिमांड है उसको आप फुलफिल करने की ट्राई कीजिए, ठीक है जी। ओके, तो आपका स्कोर जो है प्रीलिम्स के अंदर नो डाउट अबाउट दैट कि वो मैक्सिमम आएगा ही आएगा, ठीक है जी। ओके, एंड इसी के साथ स्टूडेंट हमारा न्यू बैच स्टार्ट हो चुका है for the punjab civil services। आप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और इवन आप टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसके लिए भी लिंक होता है, ठीक है। अगर वहाँ पे ना हो तो आप सपोर्ट नंबर पे कॉल करके कोई भी डाउट है तो आप पूछ भी सकते हैं वहाँ पे, ठीक है जी। ओके ओके स्टूडेंट्स, ठीक है, मैं इसी के साथ ये सेशन कर रही हूँ over. Thank you, have a nice day.